नाजरी नाज़ाब आप देखने हैं VSN News आईए नज़र जालते हैं आज पेश होनी वारे मुख के समाचारों पर हिंदू सेना परमुख संत यूराज महाराज अमरावती में सिये विरुधी अभियान में हुए शामिल करकार की गलत नीतियों पर जम कर बरसे पूरा देश इलिप जुठ है कि हमको कोई कारजी नहीं दिखा रहा है जादा में कहना चाहला कुछ लोग बढ़ बहुत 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 है कई कोई गोई लेकर आता है कोई पथ्छल लेकर आता है कई कोई मंत्री कहता है कि दंडों से मारेंगे कई कोई मंत्री कहता है प्रंट को जानेगे जब तुमें देखेंगे अधिक प्रंट के बाद देखेंगे इतने बर्भों ले हैं और वो भी कहता है कि हम तो उनको जोड़ी मारेंगे कुछ लोग कहते हैं इंको गोली मारेंगे यह देश के गद्दार हैं मैं कहना चाहता हूँ जो सांती से बेथ रहे हैं वो देश के गद्दार दिखाई और फर्श कंगा तुम टुक्ले टुक्ले गें के सriver ले गो क्यों कि तुम जानिया जाते हो तुम जोंकी जियने जाते हो अपिजब दो कि दो ज़ीने जाते हो जगे-जगे पर इसे पर सब्रतार कर जाते हो आप और और जब्दे लोगा तो को फ़रते हैं और हम्से किन त वार्त के इत्रण्य पर जलाया था, उसका नाम है RSS, और बुचिन का प्रणा गांदी को जो रहा था, मैंने तो कि पड़े गैंग के हम बोग सबसुनी हैं, किसी इस सिटी के इंटरत्मा, मेरे मित्रों एक बात और बताना चाहना हैं, तो इस बात का समात करते हुए, इनके इ मुसल्म सिक्क है, इसाही सबी लोग हैं, और मैं ये कहता हूँ, केवल देश को जोडने का काम करते हैं, हाँ, मैं पार्टियों को समर्थन जलूर देता हूँ, मैं ये बाइदा करता हूँ देश के सामने, कि मैं कभी भी किसी परकार से राज रहते कोई पद नहीं लूँग इसके इंतरगत्मा एक करोड पैंतिस लाग से उपर सदश है, पूरे देश के इंतरगत्मा, और C.A.N.R.C. इत्यादी काम परोद कर रहा हैं, हम देश की एक ताखनता के लिए लड़ रहा हैं, क्योंकि मोदी और सहा देश को तोड़ने का काम कर रहा हैं, और हिंद आर्मी देश को जोडने का काम हैं, मैं यह कह रहा हूँ, यह सभी के लिए विरोदमा है, किसी के लिए भी भला ही नहीं है, हाँ, इसमें भाजपा की मानसिक्ता कुछ अलग से दर्शती है, वो क्या करती है, कि जो लोग उनके बोटर नहीं हैं, उनको डाउट फुल लिष्ट में मैं पूरे देश के इंतरगत में जा रहा हूँ, आपके यहां तक जोड़ी मैं आया हूँ, महराष्ट के इंतरगत में, अमरावती के इंतरगत में, लागपुर में, तो आप समझे लिए, मैं देश में कहा कांगया हूँगा, वो माइंडलेस लोग हैं, और वो केवल मोधी बिकास पढ़ाई के इंतरगत में सिक्ष्या के इंतरगत में हैं बिकासि उपाइजय कि इंतरगत मुछेया हें घाता हूं यह मुदीजी का भी तौ 1 प्राष्र राजनीति 50 पिजला से आम इन्यगाद किया गया था मैं साइद खान वी एसम नियूस के लिए किसी ने किसी दर्जे में आपका ये शेहर उससे महफूज है आपके यहां के तमाम फ़ाल मुखलिस उल्माए कराम की महनतों को गुबूर फरमाए और तमाम खुद्दाम दीन को अल्ला अजर अजीम से माला माल फरमाए माजी में भी इस मुल्क पर हालात आए हैं इस्तिमार का भी सामना किया है अंग्रेजों का दोर भी हमारे मुल्क में देखा है और बड़े कर्व से और बहुत सारे मसाइल मशाकिल और दुश्रारियों से हमारा ये मुल्क जूट चुका है लेकिन इस वक्त जो सुरत हाल मुल्क में बना दी गई है और बहुती तश्वीश नाव ने खुले हुए थे सब ने खाते खुलवा लिये कि बस मन्न सल्वा तो उतरने वाला है अब वो बिचारे मन्न सल्वा के इंतदार है फन्तजिरू इन्ी माकु मिन अल्मुनतजिरी पंरालाग के इंतदार में है इसलिए ना लोग कह रहें कि NPR के सिलसिले में ये नारा हमें देना चाहिए कि हम सब मिलकर कहें कि O NPR आप अगर आने ही वाले हैं तो कम से कम इतना एहसान कर दीजिए कि वो 15 लाक रुपे हमारे टर्स के साथ लेते आईए यहां जो हमारा बकाया है लेते आईए तो आपको याद होगा कि एक सहाब ने अदाकार है नाम नहीं लूँगा उन्होंने अजान के बारे में बड़ी कावल इतराज बात कह दी थी बेयान दे दी था तो आसान के एक मुली सहाब ने उनके बेयान पे सक्त इतराज किया और ये बेयान दिया मुली थे जरह गेरत एमानी उनकी जाग उठी तो मुली सहाब ने बेयान दिया कि जो कावल इतराज बेयान देने वाले शलाक रुपया दो ठेकाने के मुली रहोंगे जरह आसाईश वाले अमरा होती के नहीं होंगे जिनको आप लोग बहुत थोड़ी तंखा देते हैं विचारे ठीक ठाक मौलवी रहे होंगे तो एलान किया उनों वो अखबारात में छपा वो अधाकार तक भी पहुँच गया तो भी बड़ा चालाग उसने ये किया कि खुछ से अपना सर मूँड दिया अपनी तस्वीर अखबार में छपाई और लिख दिया कि मौली साथ मैंने अपने हाथ से अपना सर मूँड लिया है आप पाश लाक रुपे मुझको दीजी देखिए लेकिन मौलवी तो वहराल मौलवी होता है मौली से जादा खतरनाक मखलूब काईनात में पैदा नहीं उन्होंने जो जवाब दिया वह बगा खतरनाक उन्होंने कहा बहुत अच्छा किया कि आपने सर मून लिया जरूर आपको पाश लाक मिनने चाहिए लेकिन वादा किया गया था कि पंदरा लाक रुपे हरे एक के अकाउन में आएंगे आप ऐसा कीजिए कि हमारा पंदरा लाक तो बाक्ती है पाश लाक काट लीजिए दस लाक फिन भी मुझको भीजवा दीजिए चीकी तो है ना पाश लाक आप रख लीजिए दसलाद मुच को बेज़वा दीजिए मैं आपका मकरूज नहीं हूँ आप मेरे मकरूज है आज अमरावती में आल इंडिया मुस्टिम पर सहला बोट की इस लाह मौश्रा कमेटी की तरफ से अजी मुश्टान इजलास आम हुआ जिसमें मुसल्मानों को इस बात का पेगाम दिया गया कि वो इन मुश्किल हालात में अपने आप का इहतसाफ करें जायजा लें अपनी कम्यों और कमजोरियों को दूर करें और सिरात मुस्तकीम पर गामजन हो आल इंडिया मुस्लिम पर सहला बोट इस बात की कोशश कर रहा है कि इसलाह मुश्रा की तहरीग को देज किया जाए और मुक्तलिफ शहरों और इसलाह मुश्रा कमेटियां काइम की जाए अमरावती में भी सिलसले का आगाज हो चुका है और हमें उम्मीद है कि ये कारवां आगे बढ़ेगा और इंशादला कामयाबी कदम चूँूदे बिल्सौफ C.A.R.C. को लेकर क्या करें C.A.R.C. के बारे में हमारा हुकूमत से ये मतालबा है कि वो N.R.C. को लागू न करें C.A.R.C. को वापस ले और N.P.R. को अगर लाना है तो 2010 के तर्स पर लाया जाए NPR मौजूदा शक्ल में काबल कुबूर नहीं है ये NRC ही की एक शक्ल है इसलिए मुसल्मानों को और तमाम इंसाफ पसंद लोगों को इसका बाइकाट क्या लगता है अब को ये सिर्फ मुसल्मानों के खिलाफ है का लो नहीं ऐसा नहीं है इसे NRC से पूरे देश को तकलीफ पहुचेगी और CAA भी आईन हिंद के खिलाफ है ये किसी कम्यूनिटी का मसदा नहीं है